हलो फ्रेंट्स आज कि वीडियो में मैं आपको ये बताने जारों की कैसे आप अपने नोकिया जी टैन एंडूड वाईल फोन में आप जो है टर्ण आफ हाटिस पोड अटोमेटिकली सेटिंग को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये टर्ण आफ हाटिस पोड अटोमे इसे आपको सेलेक्ट करने इसके अगले पेज में आपको हॉट्टिस पोट और युपाइज पन्फ इसके सामने बटन जै رखा इस बटन का आपको सेलेक्ट होने के बाद ये setting कैसे काम करती ये मैं आपको बता देता हूँ ठीक है जब भी आप अपने mobile phone के hot spot को on करेंगे और अगर कोई भी other person जो है कोई भी other person आपके hot spot को use कर रहा है अपने mobile phone में ठीक है और उसने यह है तो उसने बाद में आपके hot spot को disconnect कर लिया है अपने device से तो होगा क्या situation में आपका hot spot है आपके mobile phone का यह automatically off हो जाएगा यहाँ पर यह setting ऐसे काम करती है मैं आपको दूसरे तरीके से एक और और बता देता हूँ अगर माल लिजे कोई भी device आपके hot spot से connected नहीं है तो आपका hot spot automatically off हो जाएगा तो यह setting जो नहीं इस तरीके से काम करती है यह आपकी turn off hot spot automatically setting on करने पर तो यह setting जो इस तरीके से काम करती है आपके Nokia G10 Android mobile phone में अब मैं आपको जो है इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके phone में इसके लिए आपको अपने phone का setting page open करना है setting page भी आपको सबसे ओपर इस search setting सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको search बार में टाइप करना है turn off hot spot automatically ठीक है जो setting का name है वो आपको पूरा यहाँ पर टाइप करना है तो आपको नीचे की side option शो हो जाएगा turn off hot spot automatically इसे आपको select करना है इससे क्या होता है आपका mobile phone आपको direct इस setting page में लेकर आजाता है और इस setting को highlight करता है तो यह एक shortcut तरीका इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में